हम आज रिव्यू करेंगे तॉम ओफ यासु दिन तुगलक का यहाँ पे जाने के लिए आप तुगलकाबाद फोर्ट का एक्जिट करते हुए सीधा एंटर करें एंटरी पाथ के दोनों साइड में फोरेस्ट एरिया है और एंटरी पाथ पत्थरों से बना है रास्ते में आपको काफी बंदर मिलेंगे तो अपना समान संभाल के चलें टिकट की बात की जाए तो कॉमन टिकट है तुगलकाबाद फोर्ट की ओफ लाइन 25 रुपए और ओलाइन 20 रुपए में मिल जाती है टिकट काउंटर का लास्ट टाइम शाम के 5 बजे तक है मगर आप एंटरी 6 बजे तक ले सकते हैं इस टोम में आप लगबग आदा घंटा बिताएंगे और टोम में एंटर होने से पहले आप चाहें तो इसका आउटसाइड वाक तूर भी ले सकते हैं टोम का आउटसाइड टूर करने के लिए आपको लेफ्ट साइड जाना होगा और टोम के चारो तरफ फोरेस्टिड एरिया है इस टोम का कंस्ट्रक्शन हुआ था सन 1325 में और इसमें मैटीरियल यूज़ हुआ है रेड सेंड स्टोन एंड वाइट मार्बल जो कि उस समय का इस्लामिक स्ट्रक्शर्स में कॉमनली यूज़ हुआ करता था इसका डोम वाइट मार्बल से बना है 700 साल बाद भी इस टोम की कंडिशन काफी अच्छी है इस टोम के अंदर ओफिस भी है और ड्रिंकिंग वाटर कूलर भी झाल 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 टोम सराउंडिड है चारो तरफ ग्रास लोन से इस एरिये के अंदर एक और टोम भी है जिसका नाम है टोम ओफ जफर खान जिसको बनवाया था ग्यासुदीन तुगलक ने जफर खान टोम में अंदर दो ग्रेव्स भी हैं ग्यासुदीन टोम की बात की जाए तो अंदर इसमें तीन ग्रेव्स हैं जिसमें मिडल वाली ग्रेव्स खुद ग्यासुदीन की है और साइड वाली दो ग्रेव्स में उनके बेटे और बेटे की वाइफ की है तो जाते जाते हम करते हैं यहां का वर्चुल टूर सो, ठेंच्छ ग्याए तोसुदू? झाल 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 झाल